Welcome to Eklavya study point and I am Sachin. और आज की इस वीडियो में हम सभी क्लास ट्वेल्थ से हिंदी कोर्स से जो आपका chapter है भक्तिन, इसकी क्विक revision करने वाले हैं। CBSE board exam 2023 के लिए मैं आपको ये easy summary बताने वाला हूँ। और आइए आगे बढ़ते हैं। एंड आपको बता दूं कि आने वाले टाइम में बहुत कुछ आपको बोर्ड एग्जाम के लिए कंटेंट मिलने वाला है हमारे चैनल पे, तो आप प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। एंड अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप इंस्टाग्राम पे आके मुझसे पूछ सकते हैं, यूजर नेम आप सभी के सामने लिखा हुआ है। And please don't forget to follow. और अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो class 12 ESP new group search मारकर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। और फुल एक्सप्लेनेशन वीडियोस की देखने के लिए आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाना, वहां पे आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। aroh और vitan वाली जो प्लेलिस्ट है उस पर क्लिक करके आप सारी वीडियोस को देख सकते हैं। और अभिव्यक्ति माध्यम की वीडियोस भी हमने बना रखी हैं। सो देखिए, भक्तिन क्या है? आ, महा आप अगर यहाँ पर देखोगे कि महादेवी जो है, ठीक है, उनका बहुत ही ज्यादा चर्चित प्रसिद्ध एक संस्मरणात्मक रेखा चित्र है, ठीक है। और इसमें लेखिका ने बताया है अपनी सेविका भक्तिन, जो उनकी सेविका थी एक तरीके से काइंड ऑफ काम वाली समझ लो, तो उनका मतलब ज्यादातर इसमें वर्णन किया गया है कैसा उनका व्यक्तित्व था। तो महादेवी के घर में काम शुरू करने से पहले उसने कैसे एक संघर्षशील, स्वाभिमानी और कर्मठ जीवन जिया, कैसे पितृसत्तात्मक मान्यताओं और छल छम भरे समाज में अपने और अपनी बेटियों के हक की लड़ाई लड़ती रही, किस तरीके से उसने संघर्ष किया है, जो उसका स्ट्रगल है वो सब दिखाया गया है। और भक्तिन लेखिका के जीवन में आकर छा जाने वाली एक ऐसी परिस्थिति के रूप में दिखाई पड़ती है जिसके कारण लेखिका के व्यक्तित्व के कई अनछुए आयाम उद्घाटित हुए। यानी कि भक्तिन ने लेखिका की भी पर्सनैलिटी बदल दी, इस तरीके की थी वो। और भक्तिन को वो कभी खोना नहीं चाहती थी। अब मैं आपको बताता हूं, लेखिका कहती है भक्तिन का कद छोटा। अब याद रखना जो जो मैं इसमें बताऊंगा summary में, ये सारे IMPORTANT QUESTIONS यहीं से ही बनते हैं। भक्तिन का कद छोटा था, शरीर दुबला था, होंठ पतले थे, गले में कंठी माला पहनती थी, उसका नाम लक्ष्मी था। परंतु लेखिका प्यार से, आप यहाँ पे कह सकते हो कि क्योंकि उसने लेखिका से कहा था कि मेरा ये नाम मत लेना, मैं रिक्वेस्ट करती हूँ। और उसकी कंठी माला और उसका बहुत भक्त स्वरूप देखकर लेखिका ने उसका नाम भक्तिन रख दिया। और सेवा धर्म की बात करें तो वो हनुमान जी से बहुत कनेक्टेड थी भाई। और उसके अतीत के बारे में ये पता चलता है कि वे ऐतिहासिक झूसी के गांव के प्रसिद्ध अहीर इकलौती बेटी थी, अहीर की इकलौती बेटी थी। और उसका लालन पालन उसकी सौतेली मां ने किया था। पांच वर्ष की उम्र में इनका विवाह हो गया था हंडिया गांव के एक गोपालक के पुत्र के साथ जो गाय पालता था। नौ वर्ष की उम्र में इनका गौना हो गया था, यानी कि चले गए थे अपने ससुराल। और भक्तिन की विमाता ने, ठीक है, आप यहाँ पे कह सकते हो जो उनकी दूसरी मदर थी, उन्होंने पिता की मृत्यु का समाचार देर से भेजा। सास ने, मतलब जो उनकी सास थी, सास ने रोने पीटने के अपशकुन से बचने के लिए उसे पियर यह कहकर भेज दिया कि वह बहुत दिनों से गई नहीं है। सो मायके जाने पर उसकी जो वो दूसरी माता थी काफी बुरा व्यवहार कर रही थी और पिता की मृत्यु हो चुकी थी तो बहुत ज्यादा दुखी थी। सो बिना पानी पिए ही वो घर वापस आ गई। घर आकर सास को खरी कोटी सुनाई तथा पति के ऊपर गहने फेंक कर अपनी व्यथा मतलब बताई उन्होंने। और भक्तिन को जीवन के दूसरे भाग में भी सुख नहीं मिला, यानी कि शादीशुदा जीवन भी उनका ज्यादा अच्छा नहीं था। उसके लगातार तीन लड़कियां पैदा हुई तो ताने मिलने लगे, बेटा क्यों नहीं है, बेटा क्यों नहीं है। और यही कारण था कि भाई सास के तीन कमाऊ बेटे थे तथा जेठानियों के काले काले पुत्र थे। जेठानियां बैठकर खाती तथा घर का सारा काम, चक्की चलाना, कूटना पीसना, खाना बनाना, सारा मेहनत का काम भक्तिन से करवाया जाता। छोटी लड़कियां गोबर उठाती तथा कंडे थापती थी, सूखा गोबर। और खाने के मामले में भी भेदभाव होता था। जेठानियां और उनके लड़कों को तो भात पर सफेद राब मिलती थी तथा भक्तिन को काले गुड़ की डल्ली और मट्ठा तथा लड़कियों को चने बाजरे की घुघरी मिलती थी। यानी कि खाने की भी यहाँ पे बहुत वो सब होता था। और क्या होता था, दूध व मलाई पति प्रेम के बल पर ही वह अपने परिवार से अलग हो गई। अलग होते समय अपने ज्ञान के कारण उसे भैंस, खेत, खलियान, अमराई के पेड़ आदि ठीक ठाक मिल गए और परिश्रम के कारण घर में समृद्धि आ गई। पति ने बड़ी लड़की का विवाह धूमधाम से किया। इसके बाद वो दो कन्याओं को छोड़कर चल बसा। इस समय भक्तिन की आयु 29 थी, ठीक है, और उसकी संपत्ति देखकर परिवार वालों के मुंह में पानी आ गया और उन्होंने दूसरे विवाह का प्रस्ताव किया तो भक्तिन ने मना कर दिया। उसने केश कटवा दिए तथा गुरु से मंत्र लेकर कंठी माला पहन ली और उसने दोनों लड़कियों की शादी कर दी और पति के चुने दामाद को घर जमाई बनाकर रख लिया। और जीवन के तीसरे परिच्छेद में, यानी कि जब वो अपने अगले स्टेप में जाने वाली थी, उसकी लड़की भी विधवा हो गई। परिवार वालों की दृष्टि उसकी पूरी संपत्ति पर थी। उसका जेठ अपनी विधवा बहन के विवाह के लिए अपने तीतर लड़ा के आ, आ, मतलब अपने ती, तीतर लड़ाने वाले साले को बुला लिया, क्योंकि उसका विवाह हो जाने पर सब कुछ उन्हीं के अधिकार में रहता, क्योंकि घर जवाई बन जाता। तो इस तरीके से उसकी संपत्ति पर लोगों ने नजर रख रखी थी। भक्तिन की लड़की ने उस तीतरबाज वर्ग को नापसंद किया, लड़की को नहीं पसंद था वो लड़का। माँ बेटी मन लगाकर अपनी संपत्ति की देखभाल करने लगी। एक दिन भक्ति जो भक्तिन है वो नहीं थी और उस तीतरबाज ने बेटी की कोठरी में घुसकर भीतर से दरवाजा बंद कर दिया और उसके समर्थक गांव वालों को बुलाने लगे। लड़की ने उसकी खूब मरम्मत की तो पंच समस्या में पड़ गए। अंत में पंचायत ने कलयुग को इस समस्या का कारण बताया और अपीलहीन फैसला हुआ कि दोनों को पति पत्नी के रूप में रहना पड़ेगा। बताओ ये कहाँ का न्याय है। और अपमानित बालिका और माँ विवश हो गई। यह संबंध बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। दामाद निश्चित होकर तीतर लड़ाता था, ठीक है, निश्चिंत होकर तीतर लड़ाता था, जिसकी वजह से पारिवारिक द्वेष इस कदर बढ़ गया कि लगान अदा करना भी मुश्किल हो गया। लगान ना पहुंचने के कारण जमींदार ने भक्तिन को कड़ी धूप में खड़ा कर दिया। देख रहे हो आप कितना स्ट्रगल है इसकी लाइफ में। यह अपमान वह सहन ना कर सकी और कमाई के लिए वो शहर में आई। और अब यहाँ पर आ, क्या था कि भाई उन्होंने मतलब घुटी हुई चांद, मैली धोती, गले में कंठी, बहुत ऐसा उन्होंने हुलिया बनाकर और वो लेखिका के पास आई नौकरी ढूंढने और उसने रोटी बनाना, दाल बनाना और बहुत कुछ बताया कि मुझे ये सब आता है, तो नौकरी मिल गई। अगले दिन नहा धोकर और धुली हुई धोती पहनकर और जल के छींटों से पवित्र होकर वो बाहर निकली। सूर्य को अर्घ दिया, पीपल को अर्घ दिया, दो मिनट उन्होंने जपा और कोयले की मोटी रेखा से चौके की सीमा निर्धारित करके खाना बनाना शुरू कर दिया। भक्तिन छूत पाक को मानने वाली थी और लेखिका ने समझौता करना उचित समझा। भाई भोजन के समय भक्तिन ने लेखिका को दाल के साथ मोटी काली चित्तीदार चार रोटियां परोसी तो लेखिका ने टोका। उसने अपने तर्क दिया कि अच्छी सेकने के प्रयास में रोटियां अधिक कड़ी हो गई हैं। उसने सब्जी ना बनाकर दाल बना दी। इस खाने पर प्रश्नवाचक दृष्टि होने पर वह अमूचरण लाल मिर्च की चटनी एवं गांव से लाए गुड़ का प्रस्ताव रखा। मतलब बहस भी कर देती थी बहुत बारी। जो भक्तिन थी वो बिल्कुल भी हिचकिचाती नहीं थी, ये उसकी पर्सनैलिटी है। और भक्तिन के लेक्चर के कारण लेखिका रूखी दाल से एक मोटी रोटी खाकर विश्वविद्यालय गई और न्याय सूत्र पढ़ते हुए शहर और देहात के जीवन के अंतर पर सोचने लगी। गिरते स्वास्थ्य और परिवार वालों की चिंता निवारण के लिए लेखिका ने खाने के लिए अलग मतलब व्यवस्था करी, किंतु इस देहाती वृद्धा की सरलता से वह इतना प्रभावित हुई कि वह अपनी असुविधाएं छिपाने लगी। तो भक्तिन स्वयं को बदल नहीं सकती थी, वह दूसरों को अपने मन के अनुकूल बनाना चाहती थी। भक्तिन कहती थी मैं नहीं बदलूंगी, आप मेरे जैसे बनो। लेखिका देहाती बन गई भाई, परंतु भक्तिन को शहर की हवा नहीं लगी। उसने लेखिका को ग्रामीण खाना खाना सिखा दिया, परंतु स्वयं रसगुल्ला भी नहीं खाया। उसने लेखिका को अपनी भाषा में बहुत सारी कथाएं याद करवा दी, परंतु खुद आए के स्थान पर जी कहना मतलब नहीं सीखा। तो भक्तिन में आ, कुछ दुर्गुण भी थे, गलत गुण भी थे। वह इधर उधर पड़े पैसों को किसी मटकी में छिपाकर रख देती थी, जिसे वो गलत नहीं मानती थी। पूछने पर वो बता देती थी कि ये उसका अपना घर है, पैसा रुपया इधर उधर बिखरा है तो रख देती है, इसमें चोरी क्या है। अपनी मालकिन को खुश करने के लिए वो इस बात को भी बदल देती थी। वह अपनी बातों को शास्त्र सम्मत मानती थी, जो उसने कह दिया वही सही है, उसके तर्क को वो सबसे ऊपर मानती थी। लेखिका ने उसे सिर घुटाने से रोका तो उसने तीर्थ गए मुड़ाए सिद्ध कहकर अपने कार्य को शास्त्र सिद्ध बता दिया कि मतलब क्यों आपने सर मुंडाया है। तो उसने बोला वह स्वयं पढ़ी लिखी नहीं थी, अब वो हस्ताक्षर करना भी सीखना नहीं चाहती थी। उसका तर्क था कि उसकी मालकिन दिन रात किताब पढ़ती है, यदि वो भी पढ़ने लगेगी तो घर का काम कौन करेगा। भक्तिन अपनी मालकिन को असाधारणता का दर्जा देती थी, इससे मतलब इसी से वह अपना महत्व साबित कर सकती थी। उत्तर पुस्तिका के निरीक्षण कार्य में लेखिका का किसी ने सहयोग नहीं दिया, इसलिए वह कहती फिरती थी कि उसकी मालकिन जैसा कार्य कोई नहीं जानता। सो बहुत सारी बातें हैं यहाँ पर। और मैं अगर आपको बताऊं, भक्तिन में गजब का सेवा भाव था। छात्रावास की रोशनी बुझने पर जब लेखिका के परिवार के सदस्य हिरनी, सोना, कुत्ता, बसंत, बिल्ली, गोधूली भी आराम करने लगते थे, तब भी भक्तिन लेखिका के साथ जागती रहती थी। यानी कि ये बॉन्ड है उन दोनों के बीच का। वह उसे कभी पुस्तक देती, कभी स्याही तो कभी फाइल। तो भक्तिन लेखिका के जागने से पहले जागती थी और लेखिका के बाद में सोती थी, इतनी केयरिंग थी।
बद्री केदार के पहाड़ी तंग रास्तों पर वह लेखिका से आगे चलती थी, परंतु गांव की धूल भरी पगडंडी पर उसके पीछे रहती थी। लेखिका भक्तिन को छाया के समान समझती थी। युद्ध के समय लोग डरे हुए थे कि उस समय वह बेटी दामाद के आग्रह पर लेखिका के साथ रहती थी और युद्ध में भारतीय सेना के पलायन की बात सुनकर वह लेखिका को अपने गांव ले जाना चाहती थी। वहां वह लेखिका के लिए हर तरह के प्रबंध करने का आश्वासन देती थी। वो कहती थी मैं सब कुछ करूंगी आपके लिए, आप चलो मेरे साथ में। और ये सिर्फ एक स्वामी सेवक का संबंध नहीं है, उससे बढ़कर संबंध था। और इसमें अगर मैं आपको बताऊं, इसका कारण यह था कि वह उसे इच्छा होने पर भी हटा नहीं सकती थी और भक्तिन चले जाने का आदेश पाकर भी हंसकर टाल रही थी। वह उसे नौकर भी नहीं मानती थी। भक्तिन लेखिका के जीवन को घेरे हुई थी। भाई भक्तिन छात्रावास की बालिकाओं के लिए चाय बना देती थी। वह उन्हें लेखिका के नाश्ते का स्वाद भी लेने मतलब देती थी। वह लेखिका के जानकारों से भी बातचीत करती थी। वह उनके साथ बिल्कुल ऐसा व्यवहार करती थी जैसे लेखिका बात करती थी। वह उन्हें आकार, प्रकार, वेशभूषा या नाम के अपभ्रंश द्वारा जानती थी। कवियों के प्रति उसके मन में कोई विशेष आदर नहीं था, परंतु दूसरों के दुख से वह काफी कातर उठती थी। भाई किसी विद्यार्थी के जेल जाने पर उसको बुरा लग जाता था और वो कारागार से बहुत डरती थी, परंतु एक लेखिका के जेल जाने पर खुद भी उनके साथ चलने का हट किया। अपनी मालकिन के साथ जेल जाने के हक के लिए वह बड़े लाट तक से लड़ने को तैयार थी कि मेरी मालकिन को अगर जेल में डाला तो मैं बड़े से बड़े लाट साहब अधिकारी से भी लड़ जाऊंगी। तो भक्तिन का अंतिम परिच्छेद चालू है अभी भी, लेखिका इसे पूरा नहीं करना चाहती है। ठीक है, सो ये इसकी शॉर्ट summary थी। मैंने आपको 10 मिनट में मेन मेन बातें समझा दी है भक्तिन लेखिका के बारे में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। जय हिंद, जय भारत।